Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. DCM test series में आज आपने केमिस्ट्री का पेपर दिया है। मैं आपके साथ इस पेपर के सॉल्यूशन को डिस्कस कर रहा हूं। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपका आज का पेपर बहुत अच्छा गया होगा। आपको फिर भी कहीं कोई डाउट रह गया है तो ये सॉल्यूशन देख करके आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। ठीक बेटा, शुरू करें। तो आपके पेपर में आपके पास पहला क्वेश्चन है, IUPAC name of given compound is, दिए गए यौगिक का आईयूपीएसी नेम आपसे पूछा गया है। तो आईयूपीएसी रूल्स के अकॉर्डिंग आपको कार्बन चेन सेलेक्ट करनी है, उसके बाद आपको नंबरिंग करनी है और उसके बाद आपको लास्ट में क्या करना है, आईयूपीएसी नेम लिखना है। तो हम शुरुआत करें। कार्बन चेन आपके पास यहां से ये सेलेक्ट हो जाएगी, ये कार्बन चेन सेलेक्ट हो गई बेटा। अब आपको नंबरिंग करनी है, तो नंबरिंग करते टाइम आपको देखना है डबल बॉन्ड को मिनिमम नंबर मिलना चाहिए और डबल बॉन्ड अगर दोनों साइड से सेम पोजीशन पर हो तो हमें क्या करना है, सब्स्टिट्यूएंट को मिनिमम पोजीशन पर रखना है। तो numbering according to IUPAC rule जो है वो यहां से रहेगा, ये नंबरिंग हो जाएगी। ठीक है, वन टू थ्री फोर। आपके पास ब्रोमीन सब्स्टिट्यूएंट है, सी एस थ्री भी सब्स्टिट्यूएंट है, अल्फाबेटिकली ब्रोमीन का नाम पहले आएगा तो ब्रोमीन नंबर वन पर है, वन ब्रोमो, मिथाइल नंबर टू पर है, two methyl, one bromo two methyl, one bromo two methyl. अब हम कार्बन चेन की बात करें, कार्बन चेन फोर मेंबर्ड है तो ब्यूट आएगा, यहां पर पेंट है तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता, ये ब्यूट है, डबल बॉन्ड सेकंड पोजीशन पर है, टू इन, तो आपके पास आंसर क्या आ गया बेटा, सेकंड आंसर। बात क्लियर है? ठीक है। Second question, IUPAC name of the given compound is, दिए गए यौगिक का आईयूपीएसी नाम आपसे पूछा है, तो वही रूल उसी के अकॉर्डिंग पेरेंट कार्बन चेन आपके पास साइक्लिक है, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है, तो हमें यहां से नंबरिंग करनी पड़ेगी, one two three four five six. Substituent कहां है, सेकंड पोजीशन पर, तो आपके पास है टू मिथाइल, टू मिथाइल यहां पर भी है, टू मिथाइल यहां पर भी है। ठीक है, तो आंसर फर्स्ट नहीं हो सकता, आंसर फोर्थ नहीं हो सकता आपके पास। टू मिथाइल के बाद पेरेंट कार्बन चेन आपके पास सिक्स मेंबर्ड है और साइक्लिक है, तो साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन और साथ में आपको सी डबल बॉन्ड ओ दिया है और सी डबल बॉन्ड ओ के लिए आप क्या यूज करेंगे, सफिक्स ओन है, तो two methyl cyclohexanone, two methyl cyclohexanone, यानी कि आंसर कौन सा आ गया आपके पास, सेकंड आंसर आ गया, टू मिथाइल साइक्लोहेक्सेनोन। क्लियर बेटा?
Identify non benzenoid aromatic compound. Non benzenoid aromatic यौगिक आपको पहचानना है। तो आप देखें यहां पर ये एरोमेटिक तो है लेकिन बेंजीनॉइड है, तो ये आंसर नहीं आएगा। यहां देखें ये आपके पास एरोमेटिक कंपाउंड है, अकॉर्डिंग टू हकल्स रूल ये कंपाउंड क्या बन जाएगा, एरोमेटिक कंपाउंड बन जाएगा, ये रहेगा। ये देखिए यहां पर एरोमेटिक स्ट्रक्चर है ये, और इसमें ये बेंजीन नहीं है, तो ये एरोमेटिक है, वो भी कैसा, नॉन बेंजीनॉइड। आपसे पूछा है नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड, इसमें तो एरोमेटिसिटी है ही नहीं, ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है ये तो। ये एरोमेटिक है लेकिन बेंजीनॉइड है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। तो आंसर कौन सा आ गया आपके पास बेटा, सेकंड आंसर आ गया। Clear, non benzenoid aromatic compound. Which of the following is neopentyl group? आपको नियोपेंटिल समूह की पहचान करनी है। तो फर्स्ट की बात करें, फर्स्ट में ये ग्रुप आपके पास तो है, तो इसको क्या कहेंगे हम, आइसोपेंटाइल, ये तो आइसोपेंटाइल ग्रुप है। सेकंड की बात करें तो सेकंड आपके पास नियोपेंटाइल है। थर्ड की बात करें टर्शरी पेंटाइल है। तो आपसे पूछा है नियोपेंटाइल, आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा आपके पास, सेकंड आंसर आ जाएगा। ठीक है। In which of the following compound the parent carbon chain is correctly numbered as per IUPAC rule? आपको चार कंपाउंड दिए हैं, उनमें नंबरिंग की हुई है, सिर्फ आपको ये चेक करना है कि आईयूपीएसी रूल के अकॉर्डिंग कौन सी नंबरिंग करेक्ट है, यही चेक करना है बेटा आपको इसमें। तो यहां पर अगर हम बात करेंगे फर्स्ट ऑप्शन में, तो ये नंबरिंग करेक्ट होगी बेटा, वन टू थ्री, ये नंबरिंग करेक्ट होगी। ठीक है। अब अगर मैं इसको कंसीडर करता हूं तो मेरे पास ऑप्शन आएगा one comma three comma three, one three comma three, और इसको कंसीडर करता हूं तो मेरे पास आएगा वन कॉमा वन कॉमा थ्री। तो वन और वन तो सेम है, लेकिन थ्री और वन में से लोवेस्ट पोजीशन कौन सी है, ये है, तो ये करेक्ट होना चाहिए, इसका मतलब ये नंबरिंग करेक्ट नहीं है।
ठीक, इसकी बात करें तो नंबरिंग यहां से नहीं, नंबरिंग यहां से होगी। सेकंड ऑप्शन में आपको नंबरिंग करना है तो लोवेस्ट नंबर किसको मिलना चाहिए, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप को। कुछ इस तरह से नंबरिंग होनी चाहिए सेकंड ऑप्शन में, तो ये भी रिजेक्ट हो गया बेटा आपके पास। ठीक है, थर्ड ऑप्शन की बात करें, एक ये है, अगर मैं यहां से भी देख लेता हूं वन एंड थ्री और इसमें वन एंड थ्री, दोनों साइड से लोकेंट की पोजीशन, लोकेंट जो है सेम है, सब्स्टिट्यूएंट की पोजीशन दोनों साइड से सेम है। तो ऐसे केस में आप क्या करते हैं, अल्फाबेटिकल रूल को अप्लाई करते हैं, यानी कि उस सब्स्टिट्यूएंट को लोवेस्ट पोजीशन पर हमें यूज करना है जो अल्फाबेटिकली फर्स्ट पोजीशन पर आता है। तो बेटा इसका नेम क्या है, मिथाइल, और इसका नेम क्या है, प्रोपाइल। तो मिथाइल और प्रोपाइल को अगर अपन कंसीडर करेंगे तो अल्फाबेटिकली मिथाइल पहले आएगा, तो मिथाइल को लोवेस्ट नंबर मिलना चाहिए, तो मिथाइल को लोवेस्ट नंबर मिला है, ये करेक्ट है, ये इनकरेक्ट हो गया। यहां पर प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप आपके पास सी डब्ल्यू एच है, ये तो सही है। प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप के बाद आपको किसे मिनिमम पोजीशन पर रखना है, डबल बॉन्ड को मिनिमम पोजीशन पर रखना है। यहां पर ये रॉन्ग हो गया, ये नंबरिंग यहां से होगी बेटा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये नंबरिंग यहां से चलेगी। ठीक है, तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा आ गया, थर्ड आपके पास करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, which of the following is more stable, सर्वाधिक स्थायी पूछा है बेटा। आपके पास चार एनायन है और आपको इनकी स्टेबिलिटी देखनी है, तो एनायन की स्टेबिलिटी में आपको यह ध्यान रखना है जो इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप वो एनायन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करते हैं और इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप एनायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं। और इसके साथ साथ ये भी देखना है कि अगर एनायन में नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, डीलोकलाइज्ड है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो यहां पर डीलोकलाइजेशन नहीं है, यहां पर डीलोकलाइजेशन है, यहां पर फोर्थ ऑप्शन को मैं ऐसे लिख लेता हूं, फोर्थ ऑप्शन ऐसे लिख लिया मैंने, ये फोर्थ ऑप्शन। यहां पर भी डीलोकलाइजेशन है, इसमें कोई डीलोकलाइजेशन नहीं है, तो फर्स्ट और सेकंड आंसर तो आपके पास रहेगा ही नहीं क्योंकि नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज नहीं है। थर्ड में नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है, फोर्थ में नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है। अब हमें देखना है डीलोकलाइजेशन इफेक्टिव किसमें है। इसमें नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से कार्बन पर ट्रांसफर हो रहा है और इसमें नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो रहा है, तो डीलोकलाइजेशन इफेक्टिव कहां हुआ? फोर्थ में। तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा आपके पास। बात समझ में आई? नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा स्टेबल होगा आपको एनायन की स्टेबिलिटी मिल जाएगी। Identify correct order of pKa. PKA का ऑर्डर देखना है अपने को। ये पता है कि पीकेए और एसिड स्ट्रेंथ दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो एसिडिक स्ट्रेंथ डिक्रीज होगा तो पीकेए का वैल्यू क्या हो जाएगा बेटा? इंक्रीज हो जाएगा। तो देखें इन तीनों में से ये स्ट्रांग एसिड है, स्ट्रांग एसिड है, इसका मतलब इसका पीकेए कम होना चाहिए। यहां तो ग्रेटर देन का साइन है, ये आंसर नहीं आएगा। इन तीनों की बात करें, यहां पर प्लस आई इफेक्ट ज्यादा है, प्लस आई कम हो गया, प्लस आई कम हो गया, और प्लस आई कम होने से एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी तो पीकेए कम हो जाएगा और यहां पर ग्रेटर देन का साइन लगा रखा है बेटा, इसका मतलब ये भी आंसर नहीं आएगा। एल्कीन और एल्काइन में से स्ट्रॉन्ग एसिडिक कौन सा होता है? कौन सा होता है? एल्काइन होता है। अब इस एल्काइन में आपके पास क्या दिखाई दे रहा है? एक plus I, plus I effect acidic strength को थोड़ा कम कर देगा, यानी कि आपके पास थर्ड ऑप्शन की बात करूं मैं तो एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आएगा आपके पास, ये आपके पास एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, तो पीकेए रिवर्स हो जाएगा, ये आपके पास पीकेए का ऑर्डर आ गया बेटा। अब ये आंसर बिल्कुल सही दिया हुआ, फोर्थ रॉन्ग हो जाएगा। बात क्लियर हो गई। Which of the following is incorrect relationship, कौन सा संबंध गलत है? गलत पूछा है बेटा आपसे। देखें अब इन दोनों को ध्यान से देखो, क्या ये पोजीशन आइसोमर है, स्थिति समावयवी है? बिल्कुल सही है। इसकी नंबरिंग करो, इसकी नंबरिंग करो, OH ग्रुप सेकंड नंबर पर, OH ग्रुप थर्ड नंबर पर है, ये तो पोजीशन आइसोमर बिल्कुल करेक्ट है। आपसे पूछा है इनकरेक्ट, गलत पूछा आपसे, तो पोजीशन आइसोमर है, बिल्कुल करेक्ट है। ये आपके पास ज्योमेट्रिकल आइसोमर है, देखो ध्यान से, ज्योमेट्रिकल आइसोमर, ज्योमेट्रिकल आइसोमर क्या होते हैं? स्टीरियो आइसोमर होते हैं। Geometrical isomers are stereo isomers, तो ये भी करेक्ट है। स्टीरियो आइसोमर दिया हुआ है, त्रिविम समावयवी दिया हुआ है, बिल्कुल सही है। इनकरेक्ट पूछना अपने को। इन दोनों पेयर को इसको चेक करो तो इसमें ध्यान से देखें आप, हाइड्रोजन ऑसिलेशन हो रहा है। क्या हो रहा है? हाइड्रोजन ऑसिलेशन हो रहा है, और हाइड्रोजन ऑसिलेशन से आपको क्या मिलता है? टॉटोमर। चला भी, ये भी करेक्ट है। इसको ध्यान से देखें तो ये तो आपके पास कीटोन है, और इसकी बात करें तो ये आपके पास एल्डिहाइड है। तो कीटोन और एल्डिहाइड पोजीशन आइसोमर नहीं हो सकते, कीटोन और एल्डिहाइड पोजीशन आइसोमर नहीं हो सकते। कीटोन और एल्डिहाइड दोनों क्या हैं? फंक्शनल आइसोमर हैं। तो आपसे पूछा था इनकरेक्ट, आंसर कौन सा आ जाएगा? फोर्थ, क्योंकि ये पोजीशन आइसोमर नहीं है, पोजीशन आइसोमर नहीं है, ये क्या है? फंक्शनल आइसोमर है, क्रियात्मक समावयवी है बेटा। Which of the following statement is incorrect? इसमें भी आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, गलत कथन पूछा है आपसे। It is possible to separate eclipsed and staggered form of ethane at room temperature. कमरे के ताप पर एथेन के ग्रसित और सांत्रित रूपों को पृथक करना संभव है। क्या यह सब पॉसिबल है? नहीं बेटा, क्योंकि इक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड जो है, ग्रसित और सांत्रित जो है, उनमें एनर्जी डिफरेंस कम होता है। एनर्जी डिफरेंस कम होने से वो रूम टेम्परेचर पर भी इजीली एक दूसरे में क्या हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत है और आपसे इनकरेक्ट ही पूछा था, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। बाकी देख लेते हैं। Eclipsed form has torsional strain, ग्रसित रूप में मरोड़ी विकृति होती है, बिल्कुल सही है बेटा। Ethane has infinite number of conformers, ethane के संरूपणों की संख्या अनंत होती है, ये भी करेक्ट है। Energy difference between staggered form and eclipsed form 12.5 kilojoule per mole, ये भी सही है। तो बाकी तीनों स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपके पास क्या है? रॉन्ग है। Tenth, the stability of 2,3 dimethyl but 2 ene is more than 2 butene. 2 butene. Stability order ये है, This can be explained by, इसे किसकी सहायता से आप समझा सकते हो? तो एल्कीन की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करने के लिए आप कौन सा कॉन्सेप्ट काम में लेते हैं? हाइपर कॉन्जुगेशन, अति संयुग्मन कॉन्सेप्ट काम में लेते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन। तो यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन से आप इसको इजीली एक्सप्लेन कर देंगे। यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन को चेक करेंगे तो अल्फा हाइड्रोजन चेक करने पड़ेंगे, इसमें अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है, उसमें अल्फा हाइड्रोजन कम है। Which of the following is strongest base, निम्न में से कौन सा प्रबलतम क्षार है? स्ट्रॉन्गेस्ट बेस पूछा है बेटा आपसे, ठीक है। तो हमें क्या चेक करना चाहिए? नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चेक करनी चाहिए। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगी, बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है तो बेसिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगी, तो हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चेक कर लेनी चाहिए। यहां पर लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, इसमें डीलोकलाइज्ड है, इसमें भी डीलोकलाइज्ड है, इसमें लोन पेयर डीलोकलाइज्ड नहीं है, तो फोर्थ आंसर आ जाएगा। लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। और लोन पेयर डीलोकलाइज्ड नहीं है तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या रहेगी? ज्यादा रहेगी। तो इन तीनों में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में lone pair of nitrogen is delocalised, क्योंकि फोर्थ में ऐसा नहीं है, ठीक है। Which species among the following is neither a nucleophile nor an electrophile? कौन सा एक न तो नाभिक स्नेही है और ना ही इलेक्ट्रॉन स्नेही है। न्यूक्लियोफाइल का मतलब है जो इजीली इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर सकता है, वो न्यूक्लियोफाइल है। और जो इलेक्ट्रोफाइल है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी शो करता है। और आपसे पूछा है कि न तो न्यूक्लियोफाइल हो और न ही इलेक्ट्रोफाइल हो। देखते हैं NH4, इसमें न्यूक्लियोफिलिक इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर कुछ भी नहीं होता। नाइट्रोजन के पास डोनेट करने के लिए लोन पेयर नहीं है और इस नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन गेन करने के लिए वैकेंट ऑर्बिटल भी नहीं है। तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ये क्या है आपके पास? न्यूक्लियोफाइल है। ये आपके पास क्या है? इलेक्ट्रोफाइल है। ये आपके पास क्या है? न्यूक्लियोफाइल है। तो आंसर क्या है आपके पास? फर्स्ट आंसर है। बात समझ में आ रही? The compound that is most difficult to protonate, most difficult to protonate, सर्वाधिक कठिनाई से प्रोटोनीकृत होता है। बेटा प्रोटोनेट आपको करना है तो आपके पास क्या होना चाहिए? एक बेस होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बेस। बेस क्या करेगा? प्रोटोनेट होगा। ये प्रोटोनेशन।
ये प्रोटोनेट हो गया, ये प्रोटोनेशन प्रोसेस है। आपसे पूछा है मोस्ट डिफिकल्ट टू प्रोटोनेट, तो अब ये रिएक्शन फास्ट कब होगी? जब यहां पर बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा है। बेसिक स्ट्रेंथ क्या है? ज्यादा है। तो आपको यहां क्या करना है, weak base is most difficult to protonate, weak base is most difficult to protonate. जो दुर्बल क्षार होता है उसका प्रोटोनीकरण कठिनाई से होता है। तो आपको यह चेक करना है इन चारों में से वीक बेस कौन सा है, इन चारों में से वीक बेस कौन सा है। तो यहां पर देखें प्लस आई इफेक्ट है, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी। ये पायरोल है, ये एनिलीन है, इसमें लोन पेयर डिलोकलाइज्ड है, इसमें भी लोन पेयर डिलोकलाइज्ड है, इसमें लोन पेयर डिलोकलाइज्ड नहीं है। तो डीलोकलाइजेशन बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करता है और हमें पता है कि इन दोनों में से वीक बेस कौन सा होता है, सेकंड होता है। वीक बेस कौन सा है बेटा? सेकंड है आपके पास। आंसर सेकंड आ गया। वीक बेस क्यों है उसके पीछे देखो रीजन क्या है। एट प्रेजेंट ये एरोमेटिक है, अगर मैं इसको प्रोटोनेट कर देता हूं, अगर आप इसको क्या करेंगे, प्रोटोनेट करेंगे, तो ये किसमें, ये क्या आ गया यहां पर sp3 आ गया बेटा, नॉन एरोमेटिक। ये कैसा है? नॉन एरोमेटिक है। तो एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक, यह का मतलब ये तो मोर स्टेबल है और ये कैसा है, लेस स्टेबल। तो मोर स्टेबल लेस स्टेबल में कन्वर्ट होना नहीं चाहेगा, लेस स्टेबल मोर स्टेबल में कन्वर्ट हो सकता है, मोर स्टेबल लेस स्टेबल में कन्वर्ट नहीं होगा, यानी कि इसका प्रोटोनेशन एक टिपिकल टास्क हो गया। Most difficult to protonate, answer कौन सा आ गया बेटा आपके पास? Second. In which of the following molecules all atoms are coplanar? किस अणु में सभी परमाणु समतलीय, सभी परमाणु पूछा है बेटा आपसे, ठीक है। तो फर्स्ट की बात करें तो आप ऑक्सीजन को लें चाहे इन कार्बन को लें, सारे कैसे हैं? sp2 हाइब्रिडाइज, सारे के सारे कैसे हैं? sp2 हाइब्रिडाइज्ड हैं। तो ये पूरा का पूरा मॉलिक्यूल क्या होगा? प्लेनर होगा, ठीक है। तो ऑल एटम्स आर कोप्लेनर, तो आंसर तो आपका फर्स्ट आ गया बेटा। आंसर आपके पास क्या आ गया? फर्स्ट आ गया। ये क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पर sp3 है तो हाइड्रोजन कोप्लेनर नहीं है, यहां पर ये CH3 में हाइड्रोजन कोप्लेनर नहीं है, यहां पर इस CH3 में जो हाइड्रोजन है वो कोप्लेनर नहीं है, क्योंकि CH3 का हाइब्रिडाइजेशन क्या है? sp3 है।
Consider the following four carbocations. आपको चार कार्बोकैटायंस दे रखे हैं, आपको क्या करना है, करेक्ट ऑर्डर आपको पूछना है, बताना है स्टेबिलिटी के लिए। स्टेबिलिटी <clears throat> तो ये देखो कार्बोकैटायन एरोमेटिक नेचर का है, aromatic with delocalization of positive charge, aromatic with delocalization of positive charge. तो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा आपके पास ए। उसके बाद यहां एक रेजोनेंस है, डीलोकलाइजेशन है और ज्यादा डीलोकलाइजेशन है तो फिर आएगा बी, फिर आएगा डी और सबसे लास्ट में क्या आएगा, सी आएगा। पॉजिटिव चार्ज जितना अच्छे से डीलोकलाइज होगा कैटायन की स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा हो जाएगी। तो A B D C, A B D C, A B D C, second answer आ जाएगा बेटा। कौन सा आंसर आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। IUPAC name of this compound, आपको ये कंपाउंड दिया हुआ बेटा, one two three, two methyl propane two ol, two methyl propane two ol, IUPAC name हो गया इसका, two methyl propane two ol. ठीक, IUPAC name of this compound. अब एल्डिहाइड और कीटोन है, एल्डिहाइड और कीटोन में main functional group, senior functional group कौन सा होगा? एल्डिहाइड होगा। तो आपको एल्डिहाइड के अकॉर्डिंग नंबरिंग करनी पड़ेगी, वन टू थ्री फोर। तो यहां पर इसके लिए क्या यूज करेंगे आप? प्रीफिक्स। इसका प्रीफिक्स क्या हो सकता है? ऑक्सो, कीटो, कुछ भी लगा सकते हो आप। और एल्डिहाइड के लिए क्या लगाना पड़ेगा आपको? सफिक्स एल। तो थर्ड नंबर पर आपको ऑक्सो या कीटो मिलना चाहिए। थर्ड नंबर पर three oxo, three oxo, three oxo, ये तो तीन जगह दिया हुआ है। आगे चलते हैं, फोर कार्बन है, ब्यूटेन। आगे चलेंगे, सफिक्स ये होना चाहिए, तो ब्यूटेनल। आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आ गया। बात समझ में आई? Three oxo butanal, three oxo butanal, ये इसका आईयूपीएसी नेम है। Which of the following is most stable anion? Most stable पूछा है बेटा, मोस्ट पे ध्यान देना आपको। ऋणायन है लेकिन वो भी सर्वाधिक स्थायी पूछा है, मोस्ट स्टेबल। देखें तो वही सेम कंडीशन आपको देखनी है। एनायन में यहां क्या देखना है? डिलोकलाइजेशन चेक करना है। एनायन में नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा डिलोकलाइज्ड होगा, जितना इफेक्टिवली डिलोकलाइज्ड होगा, उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा हो जाएगी।
तो यहां कोई डीलोकलाइजेशन नहीं है, प्लस आई इफेक्ट है और प्लस आई इफेक्ट एनायन की स्टेबिलिटी को क्या करता है, डिक्रीज करता है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। यहां पर देखें डीलोकलाइजेशन है, सेकंड ऑप्शन की बात करें बेटा, ये देखिए थर्ड में डीलोकलाइजेशन है, थर्ड में नेगेटिव चार्ज कार्बन से कार्बन पर ट्रांसफर हो रहा है, इसमें नेगेटिव चार्ज कार्बन से कहां ट्रांसफर हो रहा है, ऑक्सीजन पर, और ऑक्सीजन क्या है, more electronegative, more electronegative atom पर आप नेगेटिव चार्ज को स्टेबल कर सकते हैं। तो आपके पास आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड। डीलोकलाइजेशन यहां भी है, यहां भी क्या है, डीलोकलाइजेशन है, लेकिन नेगेटिव चार्ज कार्बन से किस पर ट्रांसफर होगा, कार्बन पर ट्रांसफर होगा। तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। डीलोकलाइजेशन इन तीनों में है, इन तीनों में से इफेक्टिव डीलोकलाइजेशन, प्रभावी विस्थानीकरण नेगेटिव चार्ज का कहां पर होगा, सेकंड में होगा बेटा। तो आंसर थर्ड भी नहीं हो सकता, आंसर फोर्थ भी नहीं हो सकता, आंसर क्या जाएगा बेटा आपके पास, सेकंड चला जाएगा। Which of the following is most acidic in nature, निम्न में से कौन सा ऐसा है जो सबसे ज्यादा एसिडिक नेचर का है? मोस्ट एसिडिक पूछा बेटा आपसे। यहां सी डब्ल्यू एच है, यहां भी सी डब्ल्यू एच है, यहां पर ओ एच है, यहां पर ओ एच है, तो हमें पता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड फिनॉल के रिस्पेक्ट, फिनोलिक ग्रुप के रिस्पेक्ट क्या होता है, मोर एसिडिक होता है। इसमें आपके पास एक एक्सेप्शन आता है पिक्रिक एसिड का, ठीक है। तो आपके पास आंसर ये नहीं हो सकता, आंसर ये नहीं हो सकता, इन दोनों में से कोई एक आंसर आएगा। और हमें ये पता है कि एसिडिक स्ट्रेंथ को इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप इंक्रीज करते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप डिक्रीज करते हैं। तो यहां पर इस NO2 का माइनस एम इफेक्ट है और इसमें इसका प्लस एम इफेक्ट है, तो माइनस एम इफेक्ट इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करने वाला है, इंक्रीज करने वाला है। तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Which of the following is most stable, सर्वाधिक स्थायी पूछा है बेटा आपसे। तो ये सारे आपके पास क्या है, एल्कीन है, एल्कीन है आपके पास। और जब आपको एल्कीन दे रखा हो तो आपका फोकस किस पर होना चाहिए, नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन पर आपका फोकस होना चाहिए। Number of alpha hydrogen increase होंगे तो स्टेबिलिटी ऑटोमेटिक एल्कीन की क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो आप इन सब में जब अल्फा हाइड्रोजन को कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास आंसर क्या सेट हो जाएगा, थर्ड आंसर सेट हो जाएगा, ठीक है।
The positive inductive effect आपसे पूछा है, plus I effect is shown by, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। इन चारों में से ऐसा कौन सा है जिनका, जिसका प्लस आई इफेक्ट होने वाला है, ये आपसे पूछा है बेटा। OH, NO2 और NH3, इन तीनों में कौन सा इफेक्ट होता है? माइनस आई। तो बचा कौन सा? Fourth, plus I. Alkyl group का कौन सा इफेक्ट होता है? प्लस आई। एल्काइल ग्रुप का कौन सा इफेक्ट होता है? प्लस आई इफेक्ट होता है बेटा। आपको एक स्ट्रक्चर दे रखी है, ये स्ट्रक्चर है आपके पास एसीटोनाइट्राइल की, ठीक है। आपको इससे रिलेटेड स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इसको चेक करना है बेटा। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp3। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp। यहां पर भी हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp। और ये ऑर्बिटल कौन सा है? sp orbital है। तो लोन पेयर कहां पर प्रेजेंट है? लोन पेयर कहां पर प्रेजेंट है बेटा? sp में। अब देखो, hybridization of each carbon atom is sp3, तो क्या sp3 ऐसा है? नहीं है। आपसे क्या पूछा है? करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो फर्स्ट आंसर नहीं हो सकता। Lone pair of electrons on nitrogen atom is present in sp hybridized orbital. Nitrogen परमाणु पर स्थित इलेक्ट्रॉनों का लोन पेयर sp संकरित कक्षक में है। देखो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है, करेक्ट पूछा था, आपका आंसर सेकंड आ गया। थर्ड भी देख लेते हैं। Hybridization of nitrogen atom is sp2, नहीं sp है, ये रॉन्ग हो गया। Two sigma and two pi bonds are present. Sigma two थोड़ा है बेटा, एक सिग्मा तो यहां पर है, एक सिग्मा यहां है, और यहां पर भी आपके पास थ्री सिग्मा है, तो सिग्मा बॉन्ड कितने हो जाएंगे? थ्री फोर फाइव, फाइव सिग्मा होंगे बेटा। यहां क्या लिखा है? टू सिग्मा, तो ये भी रॉन्ग हो गया। आंसर कौन सा आ गया बेटा आपके पास? सेकंड आंसर आ गया। क्लियर, सिंपल सा question. In the following compounds, निम्नलिखित यौगिकों में आपको चार कंपाउंड दिए हैं, which of these compound is most basic, कौन सा ऐसा है जो सबसे ज्यादा क्षारीय है, ये आपसे पूछा है। तो आपको लोन पेयर के लिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी कंसीडर करनी चाहिए और उससे पहले आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ डोनर एटम भी कंसीडर कर लेना चाहिए। डोनर एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को अगर आप इंक्रीज करेंगे तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। तो यहां पर sp इस केस में sp2, इस केस में sp3 और यहां पर भी sp2। और हमें पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी sp, sp2, sp3, तो जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम होगी वहां पर बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी। तो C में जो कंपाउंड दिया हुआ है ये इन चारों में से, इन चारों में से क्या है, मोस्ट बेसिक है। इन चारों में से क्या है, मोस्ट बेसिक है। तो आपसे पूछा था मोस्ट बेसिक सर्वाधिक क्षारीय, तो सी, सी कहां दिया हुआ है, फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है। सी कहां दिया हुआ है, फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है। कंसीडर द स्ट्रक्चर, आपको एक स्ट्रक्चर दी हुई है बेटा, आइडेंटिफाई मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन, सर्वाधिक अम्लीय हाइड्रोजन आपको इन चारों में देखना है। तो आप चेक करें, यहां पर ये आ जाएगा C double O H, C double O H का जो हाइड्रोजन है वो मोस्ट एसिडिक है, क्योंकि इस हाइड्रोजन को रिलीज करने से जो कॉन्जुगेटेड बेस बनेगा वो इफेक्टिवली क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो डी आंसर कौन सा चला जाएगा आपके पास, फोर्थ आंसर चला जाएगा। ठीक है, क्लियर है। Which of the following can show optical isomerism, प्रकाशिक समावयवता। बेटा जब आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है तो आप क्या चेक करते हैं, कायरल एटम सेंटर चेक करते हैं, कायरल एटम को चेक करते हैं। कायरल एटम प्रेजेंट है तो वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, तो ये आपको इसमें चेक करना है। यहां पर ये कायरल है, इसमें कोई कायरल नहीं है, इसमें भी कोई कायरल नहीं है, तो ये आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। First compound can show optical isomerism because it has a chiral atom. Normal pentane, isopentane, neopentane. Normal pentane, isopentane, neopentane, इनमें क्या रिलेशन है ये पूछा आपसे। क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर है? नहीं। पोजिशनल आइसोमर है? नहीं। चेन आइसोमर्स हैं। क्या है ये? चेन आइसोमर्स हैं। All the three alkanes are chain isomers of each other because these have different parent carbon chain. Which compound below exhibit stereoisomerism? Stereoisomerism में आप ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी कंसीडर करते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म भी कंसीडर करते हैं। तो हमें एक एक करके इनकी स्ट्रक्चर बनानी होगी। Two methyl one butene, two methyl, second three methyl one butene, Three methyl one butene. Third three methyl butanoic acid, three methyl butanoic acid. Fourth two methyl butanoic acid. क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा? नहीं शो करेगा। क्या ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा? नहीं करेगा। इसका मतलब ये कंपाउंड स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो नहीं करता है। फर्स्ट आंसर नहीं हो सकता। सेकंड में देखो, क्या ये ज्योमेट्रिकल शो करेगा? नहीं करेगा। देखो यहां गड़बड़ हो रहा है ना बेटा, यहां गड़बड़, जैसे यहां गड़बड़ थी वैसे यहां गड़बड़ है, ज्योमेट्रिकल शो नहीं करेगा। क्या ये ऑप्टिकल शो करेगा? इसमें कहीं कोई कायरल एटम नहीं है तो ऑप्टिकल भी शो नहीं करेगा। थर्ड की बात करें, क्या ये ज्योमेट्रिकल शो करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। अब ऑप्टिकल देखो, क्या इसमें कायरल सेंटर है? कायरल सेंटर नहीं है तो ऑप्टिकल भी शो नहीं करेगा, यानी कि स्टीरियो आइसोमेरिज्म पॉसिबल नहीं है। यहां पर यह सेंटर कायरल है, अगर मैं यहां हाइड्रोजन लगा दूं तो कायरल सेंटर हो जाएगा। This compound can show optical isomerism, it means it can show stereoisomerism. Fourth answer आ गया आपके पास। Isomerism that arises due to difference in spatial arrangement of atoms or groups about the doubly bonded carbon atoms. Doubly bonded carbon atom की बात कर रहा है बेटा, कोई भी हो सकते हैं। For example A B C D कर दूं, अगर मैं क्या करूं, इनका स्पेशल अरेंजमेंट, थ्री डायमेंशनल जो अरेंजमेंट है उसमें कुछ वेरिएशन कर दूं, जैसे ऐसा कर दूं अगर मैं, तो मैं इनको क्या कह सकता हूं, जीआई कह सकता हूं। इनको मैं क्या कह सकता हूं, जीआई कह सकता हूं, ज्योमेट्रिकल आइसोमर। तो ये स्टेटमेंट किसके लिए आएगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए। स्टेटमेंट किसके लिए सही है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के लिए ये स्टेटमेंट सही है बेटा। आइडेंटिफाई पेयर ऑफ डायस्टीरियोमर्स, विवरिम समावयवियों का युग्म। डायस्टीरियोमर्स क्या है? डायस्टीरियोमर्स आर स्टीरियोआइसोमर्स, पहली condition. Diastereomers have at least two stereocentre. उसके बाद diastereomers are not mirror image of each other. Diastereomer जो विवरिम समावयवी है वो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते हैं, उनमें कम से कम दो त्रिविम केंद्र होते हैं और वो त्रिविम समावयवी होते हैं। ये आपको चेक करना है। D lactic acid and L lactic acid, इसका मतलब फर्स्ट क्या है, फर्स्ट ऑप्शन में जो डी लैक्टिक एसिड और एल लैक्टिक एसिड है ये क्या है, एनेंशियोमर्स हैं, प्रतिबिंब समावयवी हैं, डायस्टीरियोमर नहीं है।
D glucose and L glucose, D glucose और एल ग्लूकोज भी आपस में क्या है, एक दूसरे के लिए एनेंशियोमर हैं, प्रतिबिंब समावयवी हैं, तो ये भी आंसर नहीं होगा। Cis two butene trans two butene, cis two butene trans two butene क्या है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर है, और सिस और ट्रांस एक दूसरे के लिए मिरर इमेज नहीं होते हैं। आपको यह भी अच्छे से पता है geometrical isomers are also diastereomers. ठीक है, तो आंसर कौन सा आ गया आपके पास, थर्ड आंसर आ गया। इक्विलिब्रियम समान पूछा है, ये तो आइसोमर ही नहीं है, these two are not isomers due to difference in molecular formula, इनके अणुसूत्र अलग अलग हैं इसलिए ये आइसोमर हो ही नहीं सकते। तो आंसर कौन सा चला गया बेटा, third. The molecular formula C four H eight, how many isomeric alkenes पूछा है including stereo isomer. Including stereo isomer त्रिविम को शामिल करना है तो ये जीआई शो करेगा, तो इसमें क्या बनेंगे, सिस प्लस ट्रांस, तो वन टू वन, टोटल कितना हो गया, फोर। आंसर कौन सा आ गया आपके पास, सेकंड। ठीक है, IUPAC name of given compound, तो अकॉर्डिंग टू रूल हम इसमें नंबरिंग कर लेंगे, one two three four five six. Number second पर क्या अटैच है, इथाइल सब्स्टिट्यूएंट, और नंबर थर्ड पर क्या अटैच है, मिथाइल। अल्फाबेटिकली इथाइल पहने होना पहले होना चाहिए, टू इथाइल होना चाहिए, थ्री मिथाइल होना चाहिए, टू इथाइल थ्री मिथाइल। और सिक्स मेंबर्ड कार्बन चेन है, हेक्स, डबल बॉन्ड नंबर वन पर है, one ene, triple on, triple bond number four पर है, फोर आइन। आंसर कौन सा आ गया बेटा आपके पास, फर्स्ट आंसर सेट हो गया। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। Hyper conjugation involves the overlap of the following orbitals. तो फॉर एग्जांपल मेरे पास ये है, तो यहां पर आपके पास क्या है, ये सिग्मा है और ये पी है, इनके बीच में जो ओवरलैपिंग होगी उसी ओवरलैपिंग से आप हाइपर कॉन्जुगेशन कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। तो आपके पास क्या आएगा, सिग्मा पी। सिग्मा सिग्मा नहीं हो सकता, पी पी नहीं हो सकता, पाई पाई नहीं हो सकता, तो क्या हो सकता है, सिग्मा एंड पी हो सकता है बेटा।
The phenomenon in which two or more structures involving identical position of atoms can be written for a particular molecule. वह परिघटना जिसमें किसी विशेष अणु के लिए परमाणुओं की समान स्थिति वाली दो या अधिक संरचनाएं लिखी जाए, इस फिनोमिना को क्या कहेंगे? रेजोनेंस। इस फिनोमिना को क्या कहेंगे हम? रेजोनेंस कहेंगे, अनुनाद। ये तो डेफिनेशन है, अनुनाद की रेजोनेंस की डेफिनेशन है ये। मोस्ट स्टेबल, सबसे अधिक स्थायी अनुनादी संरचना पूछी है बेटा, पैरानाइट्रोफिनॉक्साइड। ये पैरानाइट्रोफिनॉक्साइड के लिए आपको मोस्ट स्टेबल पूछना है। क्या चेक करते हैं इसके अंदर हम? सबसे पहले देखें न्यूट्रल इनमें से कोई है नहीं, चार्ज सबके पास सेम है, two negative one positive. Number of pi bond की बात करें, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड भी सबके पास सेम है। तो हम क्या देखेंगे, नेगेटिव चार्ज कहां पर प्रेजेंट है। नेगेटिव चार्ज स्टेबल कब होगा? जब वो negative charge more electronegative atom पर प्रेजेंट हो, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर प्रेजेंट हो। तो देख लो आप इसके अंदर यहां पर नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के पास है, इसमें कार्बन के पास है, इसमें भी कार्बन के पास है, इसके पास भी कार्बन के पास है। दूसरा यहां पर एक बेंजीन रिंग भी है, तो आंसर कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। Negative charge is will be stable at more electronegative atom. Which of the following is most acidic? निम्न में से कौन सा सबसे ज्यादा अम्लीय है? मोस्ट एसिडिक पूछा बेटा। फर्स्ट ये अल्कोहल है, ये फिनॉल, ये अल्कोहल, ये फिनॉल। हम ये अच्छे तरह से जानते हैं phenol will be more acidic as compare to alcohol. दोनों रिजेक्ट हो गए। अब यहां पर क्या प्रेजेंट है? Plus M effect. Plus M effect acidic strength को क्या करेगा? डिक्रीज करेगा। तो आपके पास आंसर क्या आ गया? सेकेंड। आंसर क्या है बेटा? सेकेंड। पहले अल्कोहल रिजेक्ट हो गए, फिनॉल में यहां प्लस एम है और plus M effect acidic strength को क्या करेगा? डिक्रीज कर देगा। Identify most stable free radical. First में प्लस आई, इसमें रेजोनेंस प्लस आई भी है और हाइपर कॉन्जुगेशन में नहीं। Resonance plus hyper conjugation plus plus I, ये हाइपर कॉन्जुगेशन है ना यहां पर, इसमें है हाइपर कॉन्जुगेशन प्लस आई, तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? थर्ड होगा। इसमें रेजोनेंस भी है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी है, तो सबसे ज्यादा स्टेबल फ्री रेडिकल कौन सा हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा।
Match the ions given in column first with their nature given in column second. आपको कुछ आयंस दे रखे हैं, इनको कंपेयर करके देखना है। चलो देख लेते हैं। ये कार्बोकेटाइन है और यहां पर एक रेजोनेंस हो रहा है, तो ये आंसर नहीं आएगा। स्टेबलाइज्ड बाय हाइपरकॉन्जुगेशन, स्टेबलाइज्ड बाय, तो इसमें सी आएगा। फर्स्ट में सी होना चाहिए, फर्स्ट में सी होना चाहिए। फिर कार्बेनाइन है और वो भी कैसा, थ्री डिग्री। सेकंड में ए होना चाहिए, सेकंड में ए है, तो ये भी ऑप्शन कैंसिल हो गया, ये भी ऑप्शन कैंसिल हो गया, तो आंसर कौन सा बचा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर बच गया। कौन सा आंसर बचा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर बच गया। देख लेते हैं आगे, ये क्या है आपके पास? टू डिग्री कार्बोकेटाइन और स्टेबलाइज्ड बाय हाइपर कॉन्जुगेशन। ये मिथाइल कार्बोकेटाइन, ये मैच कर गया बेटा आंसर, ये नहीं सॉरी, ये मैच कर गया सी ए बी डी, ये मैच, सिंपल है question. In which of the following functional group isomerism is not possible? Functional group isomerism, क्रियात्मक समावयवता किसमें संभव नहीं है, आपसे ये पूछा है। ठीक है, अगर मैं बात करूं अल्कोहल, अल्कोहल में फंक्शनल आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। अल्कोहल का फंक्शनल आइसोमर कौन होगा? ईथर होगा। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड का फंक्शनल आइसोमर आप जनरली किसको कंसीडर करते हैं? कीटोन को करते हैं। ठीक है, फंक्शनल आइसोमर है। एल्काइल हैलाइड में फंक्शनल आइसोमेरिज्म पॉसिबल नहीं है। एल्काइल क्लोराइड है तो वो क्लोराइड से ही बना सकते हो आप, क्लोराइड से ब्रोमाइड थोड़ा बना दोगे। तो आपके पास एल्काइल हैलाइड ऐसा है जो फंक्शनल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। एल्काइल साइनाइड है तो साइनाइड से आइसोसाइनाइड भी बना सकते हो। आंसर कौन सा आ गया? Third. Identify pair of enantiomers पूछा है बेटा, प्रतिबिंब युगल। फर्स्ट पेयर की बात करें तो देखिए यहां कोई कायरल सेंटर नहीं है, यहां कोई कायरल सेंटर नहीं है, तो ये किसी तरह से ये जो मॉलिक्यूल है एनेंशियोमर पूछा है, और ये मॉलिक्यूल कैसे हैं? अकायरल। एनेंशियोमर होने के लिए मॉलिक्यूल शुड बी कायरल। एनेंशियोमर तभी होगा, प्रतिबिंब समावयवी तभी होगा जब मॉलिक्यूल कैसा है, कायरल मॉलिक्यूल है। तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता, एनेंशियोमर नहीं है, ये कायरल थोड़ा कोई है। इसमें देखें ये मॉलिक्यूल कायरल है, लेकिन ये मॉलिक्यूल कैसा है, एकायरल। ये आंसर आ जाएगा, ये आंसर नहीं है, ये आंसर आ जाएगा, फोर्थ आंसर। देखो ये मॉलिक्यूल कायरल है, ये भी कायरल है, दोनों एक दूसरे के लिए क्या है, मिरर इमेज भी है, तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा।
How many chiral carbon atoms are present in given compound? Chiral carbon atom 1, 2 and 3. ये कायरल नहीं है, रीजन समझ में आ रहा है? दोनों जगह मिथाइल अटैच है, यहां दोनों जगह क्या अटैच है? मिथाइल अटैच है। तो कायरल कार्बन आपसे पूछे थे, कायरल कार्बन एटम आपसे पूछे थे, तो कायरल कार्बन एटम आपके पास कितने हैं? आप देख सकते हैं 3। Consider the given carbanion, ठीक है, चार तीन कार्बेनायन दिए हैं, आपको पूछा है correct order of stability. Anion stability check करनी है तो एनायन स्टेबिलिटी के लिए आप क्या चेक करते हैं? इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप एनायन को स्टेबलाइज करता है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप एनायन को डिस्टेबलाइज करता है। तो इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह है तो ऋणायन का स्थायित्व बढ़ जाएगा, इलेक्ट्रॉन दाता समूह है तो ऋणायन का स्थायित्व कम हो जाएगा। ये इतनी सी बात हमें चेक करनी होती है बेटा। तो यहां पर माइनस एम काम कर रहा है और यहां पर प्लस एम काम कर रहा है। माइनस एम इसको स्टेबलाइज करेगा, प्लस एम इसको डिस्टेबलाइज करेगा। तो सी ए बी, सी ए बी आपको चेक करना। सी सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, फिर ए, फिर बी, सी ए बी। बात समझ में आ गई? Which of the following compound can show metamerism? मध्यावयवता इन चारों में से कौन शो कर सकता है बेटा? मेटामेरिज्म के लिए आपके पास क्या कंडीशन होनी चाहिए? पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए। तो पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप यहां तो है, यहां पर नहीं है, यहां पर भी नहीं है, यहां पर भी नहीं है। तो आंसर कौन सा चला गया? फर्स्ट चला गया। इसके लिए जैसे C S three, C H two, C H two O, C S three, these two are metamers. Identify pair of homologues. Homologues में क्या होता है बेटा? फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए। फंक्शनल ग्रुप क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो देख लेते हैं हम यहां पर alcohol, aldehyde, aldehyde, alcohol, answer third आ गया। ब्यूटेन, प्रोपेन, कीटोन, एल्डिहाइड नहीं हो सकता। आंसर कौन सा आ जाएगा? थर्ड आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। Which one is least basic in aqueous solution? Least basic पूछा है बेटा आपसे, लीस्ट बेसिक पूछा है।
तो अगर हम बात करेंगे तो आपके पास बेसिक स्ट्रेंथ का जो ऑर्डर रहेगा वो रहेगा 4 3 2 1। 1 में क्या प्रॉब्लम है? Lone pair of nitrogen is delocalized, lone pair of nitrogen is delocalized, इसलिए 1 को सबसे लास्ट में लेना पड़ेगा। लीस्ट पूछा है तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? First. What is the correct order of decreasing stability of following cations? आपको धनायन दे रखे हैं, स्टेबिलिटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर आपको चेक करना है। चलो देख लेते हैं। यहां पर आपके पास क्या है? हाइपर कॉन्जुगेशन प्लस आई, ठीक है। इसमें देखें आप बैक बॉन्डिंग के थ्रू रेजोनेंस हो रहा है, हाइपर कॉन्जुगेशन, यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन, हाइपर कॉन्जुगेशन, लेकिन एक प्रॉब्लम आ रही है यहां पर माइनस आई, और माइनस आई जो है कार्ब कैटायन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करता है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा सेकेंड, सेकेंड के बाद फर्स्ट, फर्स्ट के बाद किसका नंबर आएगा? थर्ड का आएगा। इसके पीछे रीजन थर्ड सबसे लास्ट में क्यों है? क्योंकि इसमें माइनस आई इफेक्ट है। तो second first third, second first third. Second सबसे ज्यादा स्टेबल क्यों है? क्योंकि वहां पर पॉजिटिव चार्ज थ्रू रेजोनेंस क्या हो रहा है? स्टेबल हो रहा है। रेजोनेंस भी कैसे है? Back bonding resonance. Electrophiles are electron deficient species. Which of the following group contain only electrophile? आपको ये पेयर देखने हैं जिसमें इलेक्ट्रोफाइल्स हैं, इलेक्ट्रोफाइल्स हैं, ये चेक करना है। तो ये इलेक्ट्रोफाइल है लेकिन ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, ये दोनों ही इलेक्ट्रोफाइल हैं, तो ये आंसर हो गया आपके पास। इसमें ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, इसमें ये दोनों ही इलेक्ट्रोफाइल नहीं है। SO3 भी इलेक्ट्रोफाइल होता है जिसको हम सल्फोनेशन में यूज करते हैं। एरोमेटिक रिंग बेंजीन का जो सल्फोनेशन है वहां SO3 को यूज किया जाता है। CO2 भी क्या है? इलेक्ट्रोफाइल है, जिसको हमने कहां यूज किया था? फिनॉल के केमिकल प्रॉपर्टी में हम इसको यूज करते हैं। श्मिट रिएक्शन, कोल्बे श्मिट रिएक्शन जो याद आ रहा है। एक्चुअल में SO2, SO3 और CO2, इसमें ये पोलर बॉन्ड है, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है। इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करने से कार्बन और सल्फर में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी डेवलप हो जाती है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी डेवलप होने की वजह से सल्फर और carbon as an electrophile use होते हैं।
आइडेंटिफाई करेक्ट रिप्रेजेंटेशन, आपको कुछ रिएक्शन दे रखी है, एक एरो से बॉन्ड ब्रेकिंग शो कर रखी है, आपको देखना, देखना है करेक्ट रिप्रेजेंटेशन कौन सा है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो एरो है, ये एरो कब यूज करते हैं, जब आप क्या यूज करेंगे, हेट्रोलाइटिक फिजन। और अगर आप होमोलाइटिक फिजन यूज करते हैं, होमोलाइटिक फिजन में इस एरो को यूज किया जाता है। तो यहां पर हेट्रोलाइटिक फिजन दिया हुआ है, विषमांश विखंडन दिया हुआ है ना बेटा, तो आपको इस एरो का तो बात ही नहीं करनी, ऐसे तो सारे एरो तो ऐसे ही बना रखे हैं। अब एरो कहां से कहां ट्रांसफर होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम इलेक्ट्रॉन अपने साइड में क्या करने वाला है, विड्रॉ करने वाला है। तो ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये दोनों एरो तो सही बने हुए हैं, एरो सही बने हैं तो यहां पर नेगेटिव चार्ज डेवलप करना और यहां पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप करना है, ये भी देखना है। तो कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आना चाहिए, तो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा, थर्ड आ जाएगा। कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज और क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज होना चाहिए। Compare the carbon nitrogen bond length in the following species. आपको तीन एबीसी अमाइंस दे रखी हैं, इसमें कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है। बॉन्ड लेंथ को आप कैसे चेंज करके देख सकते हैं, रेजोनेंस बॉन्ड लेंथ को चेंज कर सकता है, हाइपर कॉन्जुगेशन बॉन्ड लेंथ को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। यहां हम रेजोनेंस कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे। रेजोनेंस इंक्रीज होगा तो single bond character double bond में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा और डबल बॉन्ड कैरेक्टर आने से बॉन्ड लेंथ क्या होती चली जाती है, डिक्रीज होती चली जाती है। देखें देखो यहां पर डीलोकलाइजेशन बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। नेगेटिव चार्ज किस पर आ रहा है, ऑक्सीजन पर आ रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि इसमें जो कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड लेंथ है वो सबसे कम होगी। कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड लेंथ यहां सबसे कम होगी क्योंकि यहां डबल बॉन्ड कैरेक्टर सबसे ज्यादा होगा, डबल बॉन्ड कैरेक्टर सबसे ज्यादा होगा। रेजोनेंस इफेक्टिव है, रेजोनेंस इफेक्टिव है तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड कैरेक्टर डेवलप हो जाएगा और डबल बॉन्ड कैरेक्टर जितना ज्यादा डेवलप होगा बॉन्ड लेंथ उतना ही डिक्रीज हो जाएगी। तो ए में सबसे कम है, उससे ज्यादा बी में है और सबसे ज्यादा किसमें है, सी में है। सी में सबसे ज्यादा है और ए में सबसे कम है। थर्ड आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा बेटा। In which of the following both resonating structures contributing equally, बेटा इक्वल कंट्रीब्यूशन कब होता है? इक्वल कंट्रीब्यूशन तभी हो सकता है जब दो या दो से ज्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर कैसी हो, कैसी हो, इक्विवेलेंट हो।
कैसी हो? इक्विवेलेंट हो। तो अगर रेजोनेंस स्ट्रक्चर इक्विवेलेंट है तो कंट्रीब्यूशन सेम होगा, अनइक्विवेलेंट है तो कंट्रीब्यूशन डिफरेंट होगा। अनइक्विवेलेंट के केस में जो मोर स्टेबल रेजोनेंस स्ट्रक्चर होगा उसका कंट्रीब्यूशन मोर होगा, लेस स्टेबल रेजोनेंस स्ट्रक्चर है तो कंट्रीब्यूशन लेस होगा, और इक्विवेलेंट है तो दोनों रेजोनेंस स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन सेम रहेगा। तो आपको ये देखना है इक्विवेलेंट रेजोनेंस स्ट्रक्चर कौन सा है इन चार ऑप्शन में से। देखो ध्यान से देखो कौन सा, थर्ड। थर्ड को आप, थर्ड में जो दोनों रेजोनेंस स्ट्रक्चर हैं, ये दोनों रेजोनेंस स्ट्रक्चर कैसी बोली जाएंगी? इक्विवेलेंट रेजोनेंस स्ट्रक्चर बोली जाएंगी बेटा। Which of the following least stable पूछा है, लीस्ट स्टेबल पूछा है, सबसे कम स्थायी आपसे पूछा है। ये एरोमेटिक है, ये एंटी एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है। और हमें पता है कि स्टेबिलिटी में एंटी एरोमेटिक लेस स्टेबल होता है। एंटी एरोमेटिक कौन सा? Anti aromatic. With reference the following structures, आपको तीन स्ट्रक्चर दे रखी है और आपसे पूछा है करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन आपसे पूछा है बेटा। चलो देख लेते हैं। हम्म, first, second and third are chiral molecules, देख लेते हैं। फर्स्ट कायरल है क्या? नहीं बेटा, फर्स्ट एकायरल है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। Second and third are enantiomers, ये मॉलिक्यूल कायरल है, ये भी कायरल है, आइसोमर भी है, एनेंशियोमर देख लेते हैं। देखो बेटा यहां पर कुछ भी चेंज नहीं हुआ, यहां पर ये आपस में क्या कर गए, एक्सचेंज कर गए, तो सिंगल स्विच हुआ। कायरल सेंटर पर अगर सिंगल स्विच होता है तो एनेंशियोमर डेवलप हो जाते हैं, सिंगल स्विच होता है तो क्या बन जाते हैं, एनेंशियोमर बन जाते हैं। तो यहां पर सिंगल स्विच है तो second and third are enantiomers, ये बिल्कुल सही है। प्रतिबिंब समावी है, आइडेंटिकल नहीं है, डायस्टीरियो नहीं, तो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा, सेकंड आंसर। बात समझ में आ रही है? आपके पास मॉलिक्यूल कायरल है और कायरल एटम पर आप देख रहे हैं सिंगल स्विच, तो आप उस पेयर को क्या बना सकते हैं, एनेंशियोमर बना सकते हैं। How many stereoisomers are possible for the following compound? त्रिविम समवाय पूछे हैं बेटा, पहले तो कायरल सेंटर देख लेते हैं। बस ये कायरल नहीं है तो two raise to power four, ठीक है ना।
According to IUPAC rules, nomenclature, how, how many carbon atoms are present in parent carbon chain of given compound. आपको एक कंपाउंड दिया है और आईयूपीएसी रूल के अकॉर्डिंग आप जो पेरेंट कार्बन चेन सिलेक्ट करते हैं उस पेरेंट कार्बन चेन में कितने कार्बन है ये आपको चेक करना है। तो अकॉर्डिंग टू रूल आप यहां से सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, और उसके बाद डबल बॉन्ड को कंसीडर करेंगे। सॉरी, कार्बन काउंट कर लो, 1 2 3 4 5 6 7 कार्बन। तो आईयूपीएसी रूल के अकॉर्डिंग आपको कार्बन चेन सेलेक्ट करनी है, बस सिंपल सा question. Which of the following has zero dipole moment? शून्य द्विध्रुव आघूर्ण, जीरो डायपोल मोमेंट पूछा बेटा, तो यहां पर जीरो नहीं हो सकता, यहां भी जीरो नहीं हो सकता, यहां जीरो हो जाएगा। डायपोल मोमेंट की वैल्यू यहां कितनी हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। Third, how many structural isomer पूछे आपसे और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये दिया है सी थ्री एच एट ओ के लिए आप क्या कैलकुलेट कर रहे हैं? डीयू। डीयू कैलकुलेट करेंगे तो जीरो आएगा। इसका मतलब आपके पास यहां पर ये अल्कोहल ईथर हो सकता है, अल्कोहल भी हो सकता है, ईथर भी हो, स्ट्रक्चरल आइसोमर पूछा ना आपसे, तो 1 alcohol, 2 alcohol and 1 ether, 2 alcohol and 1 ether, total कितना आ गया? 3। ठीक है। Which of the following can show cis trans geometrical isomerism? Cis trans geometrical isomerism इनमें से कौन शो करेगा, आपको ये चेक करना है। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म में आपको सिंपल सा चेक करना है, यहां पर ये दोनों के दोनों कैसे होने चाहिए, डिफरेंट, और यहां पर ये दोनों कैसे होने चाहिए, डिफरेंट। ऐसा हो सकता है, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। तो देख लो इसमें फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि यहां सीएल, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन नहीं हो सकता, यहां पर प्रॉब्लम आ गई, फोर्थ ऑप्शन नहीं हो सकता, यहां पर प्रॉब्लम आ गई। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, सेकंड आंसर आ जाएगा। ठीक, Special arrangements of atoms which can be converted into another by rotation around carbon carbon single bond. Carbon carbon single bond के अलोंग जो है रोटेशन करते हैं, स्पेशल अरेंजमेंट मिलता है, तो आप उनको क्या कहते हैं? कॉन्फर्मर ही तो बोलते हैं, कॉन्फर्मेशन ही तो होता है, कॉन्फर्मर्स या रोटोमर्स। कॉन्फर्मर्स को आप क्या कह सकते हैं? रोटोमर्स भी कह सकते हैं। Which of the following is correct order of acid strength? कौन सा अम्ल सामर्थ्य का सही क्रम है? एसिडिक स्ट्रेंथ पूछा बेटा आपसे, ठीक है। आ, इसमें <clears throat> यहां पर आपके पास प्लस आई इफेक्ट है और यहां पर आपके पास प्लस आई और यहां पर भी plus I. Plus I effect ज्यादा होगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, तो ये आपको करेक्ट ऑर्डर दिया हुआ है। यहां पर ये इनकरेक्ट है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, यहां पर ये इनकरेक्ट है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, यहां पर भी ये इनकरेक्ट है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, ये वाला। बात समझ में आ गई? ठीक है। Which of the following is correct order of basic strength? Basic strength पूछा है, वैसे क्षार सामर्थ्य के लिए आपसे सही क्रम पूछा है। तो देखें यहां पर नाइट्रोजन कैसा है, sp2, और यहां पर कैसा है, sp3, तो ये ऑर्डर रॉन्ग हो गया। ये sp2 है और ये sp3 है, ये भी ऑर्डर रॉन्ग हो गया आपके पास। यहां पर आप चेक करेंगे तो ये ऑक्सीजन आपके पास sp3 वाला है और ये ऑक्सीजन sp2 वाला है बेटा, और इसका लोन पेयर डिलोकलाइज्ड भी है, तो ये करेक्ट ऑर्डर है। इसकी बात करें तो ये दोनों जगह sp2 sp2 तो है, लेकिन यहां पर कितने प्लस आई है, दो प्लस आई है, और यहां पर एक ही प्लस आई है। तो प्लस आई जितना ज्यादा, दो प्लस आई है ना यहां पर, प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा तो बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, तो ये भी ऑर्डर कैसा हो गया, रॉन्ग हो गया। तो आंसर कौन सा आ गया बेटा आपके पास, थर्ड आंसर आ गया। बात समझ में आई। इसका लोन पेयर डिलोकलाइज्ड भी है, sp2 भी है ये। Which of the following is the correct IUPAC name? हम देख लेते हैं। टू इथाइल पेंटेन, तो फर्स्ट आंसर आपसे पूछा है करेक्ट, फर्स्ट रॉन्ग हो गया बेटा। टू इथाइल दिया है जबकि यहां पर इथाइल नहीं, कौन सा ग्रुप मिलेगा आपको, मिथाइल ग्रुप मिलेगा। One bromo prop two ene, इसकी नंबरिंग करेंगे तो नंबरिंग तो यहां से होगी ना, वन ब्रोमो नहीं, क्या आएगा? थ्री ब्रोमो, क्या आएगा? थ्री ब्रोमो। ये तो रॉन्ग था, ये भी रॉन्ग हो गया। Prop two ene one ol, इसकी नंबरिंग इसके अकॉर्डिंग होगी क्योंकि OH यहां पर क्या है? फंक्शनल ग्रुप है। OH यहां पर क्या है? फंक्शनल, तो इसको लोवेस्ट नंबर मिलेगा। तो prop two ene one ol ये बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है, ठीक है। फोर्थ देख लेते हैं, one two three four five, two ethyl, बेटा टू इथाइल हो ही नहीं सकता इसमें, तो फोर्थ भी रॉन्ग हो गया। आंसर कौन सा आया आपके पास? थर्ड आंसर आया। बात समझ में आ गई, ठीक है। Two chlorobutane and one chlorobutane, अब ये क्या है? चेन आइसोमर्स नहीं, फंक्शनल नहीं, ऑप्टिकल नहीं, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। ये दोनों क्या हैं? स्ट्रक्चरल, पोजीशन आइसोमर है ना बेटा, ध्यान से देखो, स्ट्रक्चर चेंज हो रही है ना, कनेक्टिविटी चेंज हो गई, स्ट्रक्चर चेंज हो गई, तो ये स्ट्रक्चरल आइसोमर्स है। और स्ट्रक्चरल में भी किस टाइप के? पोजीशन, ठीक है। In which of the following positive charge is delocalised, धनावेश का विस्थानीकरण। पॉजिटिव चार्ज का क्या करना आपको? डीलोकलाइजेशन चेक करना है, यानी कि पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है या नहीं कर रहा, आपको इतना चेक करना है। चलो देख लेते हैं। इसमें नहीं हो सकता, पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज नहीं है। इसमें यहां पर डीलोकलाइजेशन नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आप सेकंड में डीलोकलाइजेशन करेंगे, मान लो आपने बाय मिस्टेक पॉजिटिव चार्ज को इस तरह से डीलोकलाइज्ड कर दिया, बाय मिस्टेक कह रहा हूं, वैसे आप ऐसी मिस्टेक करने वाले स्टूडेंट है नहीं, तो यहां पर इस ऑक्सीजन के आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए बेटा? टेन इलेक्ट्रॉन हो गए, जो कि पॉसिबल नहीं है, यानी कि स्ट्रक्चर एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो इसमें भी डीलोकलाइजेशन नहीं होने वाला है। थर्ड में देखें, थर्ड में तो हो जाएगा डीलोकलाइज्ड, देखो ध्यान से, ये लो हो गया डीलोकलाइजेशन। पॉजिटिव चार्ज कार्बन से कहां ट्रांसफर हो गया? ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो गया। फोर्थ में भी नहीं होता, तो आंसर क्या आएगा आपके पास? थर्ड आ जाएगा। फोर्थ में भी अगर आप बाय मिस्टेक डीलोकलाइज कर लेंगे तो नाइट्रोजन के आउटर शेल में कितने हो जाएंगे? टेन इलेक्ट्रॉन, तो स्ट्रक्चर एग्जिस्ट नहीं करेगी।
Which of the following group has maximum plus R effect when attached to benzene ring? Maximum plus R effect देखना बेटा आपको, तो मैक्सिमम प्लस आर इफेक्ट किसका होगा? फोर्थ का, क्योंकि इसमें नेगेटिव चार्ज है। कौन सा चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है। नेगेटिव चार्ज है तो plus R effect maximum, plus R plus M कुछ भी कह सकते हो आप। Which of the following is incorrect for methyl carbocation? बेटा मिथाइल कार्बोकैटायन आपके पास है, ये है। Carbon atom is sp2 hybridised, बिल्कुल सही है, sp2 hybridised है। और आपसे पूछा है इनकरेक्ट, ये, ये इनको ध्यान से देखना, आपसे पूछा क्या है, इनकरेक्ट पूछा है, तो ये तो करेक्ट है। इट हैज प्लेनर ज्योमेट्री, बिल्कुल करेक्ट है। It acts as an electrophile, बिल्कुल, क्योंकि यहां पर ये कार्बन कैसा है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, सिक्स इलेक्ट्रॉन ही है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो इलेक्ट्रोफाइल होता है। Carbon atom has complete octet, ये गलत हो गया बेटा, आंसर ये आ गया आपके पास, ऑक्टेट कंप्लीट थोड़ा है यहां पर, six electron in valence shell, octet complete ही नहीं, इनकम्प्लीट ऑक्टेट है। What is the relation between the acidic strength of carboxylic acid A and B? आपको दो कार्बोक्सिलिक एसिड ए और बी दे रखा, आपको इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ देखनी है। तो इनमें से आप देखें यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन है, यहां पर माइनस एम है, तो इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ बी में ज्यादा है, ए में कम है। एसिडिक स्ट्रेंथ बी में ज्यादा है, ए में कम है। आंसर कौन सा आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा। Non aromatic compound, non aromatic पूछा है बेटा आपसे, जिसके अंदर एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक दोनों में से कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है, तो उसको बोला जाता है नॉन एरोमेटिक। तो आपके पास जो फर्स्ट ऑप्शन है एरोमेटिक है, सेकंड ऑप्शन है एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है और यहां पर ये एंटी एरोमेटिक है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। ठीक है। Which of the following is correct order of basic strength in gaseous state? Gaseous state में जब आप अमाइन की बेसिक स्ट्रेंथ कंपेयर करेंगे तो आपको just plus I effect check करना है। प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा, बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, प्लस आई इफेक्ट कम होगा, बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। गैसियस स्टेट की बात है, एक्वस मीडियम में अलग अलग फैक्टर्स काम आते हैं। तो यहां पर साफ साफ मेंशन किया हुआ है गैसियस स्टेट, गैसीय अवस्था में पूछा आपसे, तो इसका मतलब हुआ three degree, two degree, one degree. Three degree amine most basic, one degree amine least basic. तो थ्री टू वन आप चेक करेंगे, three two one, fourth answer कौन सा आंसर आ जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा, three two one. Gaseous medium में only plus I effect check करना बेटा।
Which of the following carboxylate ion is the most stable? Carboxylate ion है तो ये एनायन है एक्चुअली में, और एनायन में माइनस आई इफेक्ट यानी कि इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग इफेक्ट क्या करता है, एनायन को स्टेबलाइज करता है, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग। तो आप देखें इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग, यहां पर इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग है, यहां पर इलेक्ट्रॉन, और यहां पर दो दो इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग है। आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप एनायन की स्टेबिलिटी को क्या करता है, इंक्रीज करता है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। Which of the following is chiral compound पूछा है बेटा, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, ये भी नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, थर्ड आंसर आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन। पास इसमें पीओएस आ जाएगा बेटा, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लग जाएगी, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लग जाएगी, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री लग जाएगी, इसमें plane of symmetry, centre of symmetry कुछ भी नहीं लगेगी। आंसर कौन सा आ रहा है, third. Which of the following compound gives the most stable carbocation after carbon chlorine bond dissociation? आपको कार्बन क्लोरीन बॉन्ड डिसोसिएट करना है तो आपको कैटायन मिलेगा। अब ये कैटायन पूछा है कौन सा सबसे ज्यादा स्टेबल होने वाला है, सिंपल सा ये क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। देख लेते हैं यहां पर फर्स्ट जो है, फर्स्ट में आपको मिलेगा सी एस थ्री ऐसा कैटायन, सेकंड में आपको मिलेगा पीएच, थर्ड में और फोर्थ में आपको मिलेगा ये हाइपर कॉन्जुगेशन, सिक्स अल्फा हाइड्रोजन, यहां पर रेजोनेंस है तो रेजोनेंस प्लस हाइपर कॉन्जुगेशन, इसमें माइनस आई, इसमें ओनली हाइपर कॉन्जुगेशन। तो यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन प्लस रेजोनेंस दोनों हैं, तो सबसे ज्यादा स्टेबल सेकंड हुआ, तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, <clears throat> सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन है, पॉजिटिव चार्ज हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू भी स्टेबलाइज हो रहा है, पॉजिटिव, प्लस आई इफेक्ट के भी थ्रू स्टेबलाइज हो रहा है। यहां पर रेजोनेंस है, हाइपर कॉन्जुगेशन है, साथ में क्या है, रेजोनेंस, और रेजोनेंस डोमिनेट कर जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड।
The incorrect statement among the following for nucleophile के लिए आपको इनकरेक्ट पूछना है बेटा, incorrect, incorrect. Nucleophile is a Lewis acid, यही इनकरेक्ट है। न्यूक्लियोफाइल लुईस एसिड नहीं होते, लुईस बेस होते हैं। बाकी सब करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Correct order of stability of the given carbocation. अब कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखना है। यहां देखो बेटा क्या होगा, delocalization of positive charge with back bonding, delocalization of positive charge with back bonding. यहां कोई बैक बॉन्डिंग नहीं है, इसका माइनस आई इफेक्ट काम करने लग गया। अब बैक बॉन्डिंग इफेक्टिव कहां होगी? नाइट्रोजन के केस में, क्योंकि नाइट्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो अपना लोन पेयर इजीली डोनेट कर सकता है। तो आपके पास second first third, second first third, ये स्टेबिलिटी ऑर्डर आएगा। बैक बॉन्डिंग नाइट्रोजन के केस में स्ट्रांग होगी, उसका रीजन क्या है? Nitrogen is less electronegative as compare to oxygen. In which of the following compound alpha hydrogen can be easily removed by a strong base? तो आप देखो, अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन में अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव कर देता हूं, ये एनायन बनेगा। सेकंड केस में यहां पर ये एनायन बनने वाला है। थर्ड केस में ये एक एनायन बनने वाला है। फोर्थ केस में ये एक एनायन बनने वाला है। अब आपको चेक करना है कि इनमें से कौन सा एनायन सबसे ज्यादा स्टेबल है, क्योंकि जिसका एनायन जितना ज्यादा स्टेबल होगा उस अल्फा हाइड्रोजन को उतना ही इजीली रिमूव किया जा सकता है। अल्फा हाइड्रोजन की बात हो रही है बेटा, किसी भी हाइड्रोजन की नहीं, सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन पर फोकस करना है। ये नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है, यहां पर कोई डीलोकलाइजेशन नहीं है, यहां पर कोई भी डीलोकलाइजेशन नहीं है, यहां पर भी नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड है, इसके रिस्पेक्ट ये कैसा है? स्टेबल है। थर्ड, तो आंसर क्या आएगा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आएगा। ठीक है, आईयूपीसी नेम आपसे पूछा है तो बेटा जी आपके पास कुछ ऐसा दिया हुआ है ना, मेन फंक्शनल ग्रुप ये है वन टू थ्री फोर फाइव, और ये आपके पास सब्स्टिट्यूएंट है, इसका प्रीफिक्स ऑक्सो या कीटो जो भी सूटेबल है आप यूज कर सकते हैं। तो फोर ऑक्सो आएगा, फोर ऑक्सो तो बेटा एक ही जगह दे रखा है, four oxo pentanoic acid, four oxo pentanoic acid एक ही जगह दे रखा है। Which of the following is a meso compound पूछा है। मीजो कंपाउंड के लिए क्या कंडीशन है? At least two chiral centre, at least two chiral centre with plane of symmetry और centre of symmetry, at least two chiral centre with plane of symmetry और सेंटर ऑफ सिमेट्री। इसमें कायरल सेंटर तो है लेकिन इसमें पीओएस सीओएस नहीं है, तो ये मैं नहीं ले सकता। इसमें कायरल सेंटर है, पीओएस भी है, तो ये आपके पास मीजो है, ये तो हो ही नहीं सकता meso, at least two chiral centre होने चाहिए। इसमें भी कायरल सेंटर नहीं है तो ये भी मीजो नहीं है। इसमें कायरल सेंटर नहीं है बेटा, ध्यान से देखो, इसमें कायरल सेंटर नहीं है इसलिए मीजो नहीं। मीजो क्या है? सिर्फ बी ही मीजो है, सिर्फ बी ही मीजो है आपके पास, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपका अगर इस पेपर में कोई डाउट रहा होगा तो ये वीडियो सॉल्यूशन देख करके आपने वो डाउट क्लियर कर लिया होगा। फिर भी कहीं आपको फिर भी डाउट लगता है तो आप दोबारा से वीडियो देखें, डाउट काउंटर पे आके अपने डाउट को क्लियर करें बेटा, लेकिन डाउट क्लियर होना चाहिए, ठीक। थैंक यू, जय CLC.